तो चलो अगर तुम देखोगे बेसिकली ये वाला क्वेश्चन कि time period of a earth satellite in a circular orbit independent, किस पे इंडिपेंडेंट करता है। तो अगर कोई पार्टिकल सर्कल में मूव कर रहा है, जैसे यहाँ पर तुम देख सकते हो कि ये जो पार्टिकल है बेसिकली सर्कल में मूव कर रहा है, सैटेलाइट ये आपके लिए बनाया गया है। तो अगर ये सर्कल में मूव कर रहा है तो ये जो रेडियस है वो कुछ आर है बच्चों, तो ये रेडियस आर है। तो सर्कल में मूव कर रहा है, ये रेडियस आर है। तो इस पे जो फोर्स इधर की साइड से जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, इस ग्रेविटेशनल फोर्स की जो वैल्यू होती है वही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा। तो सेंटी ग्रेविटेशनल फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा और ग्रेविटेशनल फोर्स की value G M mass of earth, mass of the satellite और इनके बीच का रेडियस आर का स्क्वायर, ये डिस्टेंस आर का स्क्वायर। तो यहाँ पर देखोगे तो ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है mass M linear velocity v over R के इक्वल है, और इसको मैं लिख सकता हूँ सेंट्रीपिटल फोर्स को एम आर ओमेगा स्क्वायर भी लिख सकता हूँ और G M O small M over small R square. इसका मतलब ये हुआ कि मास कैंसिल हो रहा है, देख रहे हो मास कैंसिल हो रहा मतलब, आ, ये जो चीज़ है मास पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तो आर और ओमेगा को मैं लिख सकता हूँ टू पाई टी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा जी और एम और स्मॉल आर स्क्वायर। तो स्मॉल आर स्क्वायर क्या चीज़ होती है, तो यहाँ से आ जाएगा स्मॉल आर फोर पाई का स्क्वायर और T square is equal to G M over R की पावर क्यू। तो यहाँ से जो टाइम पीरियड की वैल्यू आएगी, टाइम पीरियड का स्क्वायर जो आ जाएगा वो आ जाएगा four pi square upon G M और आर की पावर क्यू। तो it's very very important result of the gravitation. अगर आप देखोगे, इसको याद कर लोगे तो आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। वेयर आर क्या है, तो आर जो है किसी भी सैटेलाइट का, ठीक है ना, जी एम अर्थ के सेंटर से डिस्टेंस है, तो capital R plus height H R का क्यू भी आ जाएगा यहाँ, ठीक है। तो टाइम पीरियड किस पे डिपेंड किया, टाइम पीरियड डिपेंड किया radius of earth, mass of the planet, it does not depend upon time period depend, time period of earth satellite in circular orbit independent on mass, तो मास पे डिपेंड नहीं करता, बिल्कुल सही बात। रेडियस पे डिपेंड करता है तो बिल्कुल गलत बात। तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन गलत है, ये भी ऑप्शन गलत है, ए ऑप्शन इसका सही है।